C.I.E.T.E.N.C.E.R.T.E. द्वारा प्रस्तूत है कक्षा 9 के लिए उर्दू की पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग एक आईए सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का नवा सबक सौकत थानवी सफ़ा नंबर 87 ड्रामा ड्रामे का तारुफ ड्रामा युनानी जबान का लव्ज है इससे मुराद है करके दिखाना इसमें किरदारों, मकालमों और मनाजर के जरिये किसी कहानी को पेश किया जाता है कदीम हिंदूस्तान में भी इसकी रिवायत मौजूद है और इसको नाठ्टे कहा जाता है अरस्तू ने ड्रामे को जिन्दगी की नुमाइंदगी यानि मिमोसिस कहा है दास्तान, नौविल और अफसाने के मुकाबले में ड्रामा इस लिहास से हकीकत से करीब तर होता है के इसमें अलफास के साथ साथ किरदार, उनकी बोल चाल और जिन्दगी के मनाजर भी देखने वालों के सामने आते हैं किरदारों की जहनी और जज़बाती कश्मकश को मकालमे और आवास के उतार चड़ाव के जरिये पेश किया जाता है ड्रामा बुन्यादी तोर पर स्टेज की चीज है लेकिन ऐसे भी ड्रामे लिखे गए हैं और लिखे जाते हैं जो सिर्फ सुनाने और पढ़ने के लिए होते हैं रेडियो की वज़ा से ड्रामों की मकबूलियत में इजाफा हुआ है और टेलिविजन पर जिस तरह के प्रोग्राम सबसे ज्यादा पेश किये जाते हैं उनका तालुक भी किसी ना किसी तरह ड्रामे ही की सिन्फ से है अरस्तु ने ड्रामे के अज़जा तरकीबी में छे चीज़ों को जरूरी करार दिया है गिस्सा, किर्दार, मकालमा, मरकजी खयाल, सजावट और संगीत लेकिन जरूरी नहीं कि हर ड्रामे में संगीत या मौसिकी का उनसर हो प्लॉट, किर्दार, मकालमों और मरकजी खयाल का होना अलबता जरूरी है ड्रामे की काम्याबी के लिए जरूरी है कि इसमें वाकियात की कड़ियां इस तरह मिलाई जाएं कि बतद्रीज नुक्ता अरूज तक पहुँच सके और नाजरीन की तवज्जे एक नुक्ता या खयाल पर मरकूज हो जाए इसके बाद ड्रामा अंजाम की तरफ बढ़ता है वाकियात से जो नतीजा बरामत होता है वो अंजाम के जरीए पेश कर दिया जाता है हको बातिल और खैरो शर्की कश्मकश बुन्यादी इंसानी इकदार और समाजी, कौमी और सियासी मसाइल को ड्रामों में पेश किया जाता है सफा नंबर 88 शौकत थानवी तारूफे ड्रामानिगार शौकत थानवी 1904 इसवी से 1963 इसवी तक शौकत थानवी का असल नाम मोहमद उमर था वो उर्दू के मशूर मिजानिगार थे मजाहिया तहरीरों और नौविलों के अलावा उन्होंने रेडियो के लिए ड्रामे भी लिखे हैं उनके कलम में बला की रवानी थी रोजमर्रा की बातों और आए दिन पेश आने वाले वाकियात को इस मजे से बयान करते और उनमें ऐसे ऐसे दिल्चस्प नुक्ते पैदा करते थे के पढ़ने वाला बे इख्तियार हस परता वो अलफास के इस्तेमाल और जुमलों से भी हसी पैदा करते थे वो शोखी और जराफत के साथ उसका भी खयाल रखते थे के तहरीर में तहजीब से गिरी हुई बात या फुकरा ना आने पाए उनकी जुद्धते जहन मामूली बातों को भी दिल्चस्प बना देती थी सौदेशी रेल, मौजे तबस्सम, तूफाने तबस्सम, शीश महल, जोड तोड, कार्टून और काजी जी वगएरा उनकी मशूर किताबे हैं शौकत थानवी ने शायरी भी की है, लेकिन वो मजाहिया शायरी नहीं, बलके संजीदा गजल की शायरी है सफ़ा नमबर 89 खुदा हाफिज जामा निगार शौकत थानवी मीर साहब अपने मसाहिब और तमाम एहबाब में बैठे हुए सफर के मुतालिक तबादला ख्यालाद कर रहे हैं मीर साहब अमा तुम ही बताओ मिर्जा साहब के इस रेल के सफर में नसीब दुश्मनान जान जोखम तो नहीं है मिर्जा साहब आपकी भी वल्ला क्या बाते हैं? यानि मैं कहतो रहा हूँ कि इस रेल के सफर में सर के बाल सफैद कर लिये हैं फिर आपका ये सफर तो कदम भर का है मीर साहब इन्शाला मगर भई बात ये है कि ये पहला इत्फाक है इसी से जी खबराता है अमा तुम भी चलो ना साथ तुमको जराए सफर का तजर्बा है और मैं बिलकुल नया आदमी तुम्हारे सरे अजीज के गसम कलेजा हाथों उचलता है मिर्जा साहब देखिए अगर आप कहते हैं तो मुझे क्या अजर हो सकता है मगर आप ने तो वल्ला कमाल कर दिया इस जमाने में आप ऐसे बहुत कम निकलेंगे जो रेल के सफर से नवाकिफ हूँ मीर साहब भई यकीन जानो मैं खांदानी वजे के खिलाफ ये बात कर रहा हूँ अल्ला जन्नत नसीब करे अबा जान मरहूम तो कभी इस महले से बाहर न निकले थे और खुदा बख्षे दादा जान मरहूम के मतालिक मशूर है कि वो कभी अपने घर से बाहर नहीं निकले एक मैं ही हूँ के देश छोड़ कर परदेश की ठानी है दर्वाजा खुलने और एहबाब की आवाज मिर्जा साहब लीजे लीजे शेख साहब भी तश्रीफ ले आए शेख साहब आगे आकर आदा बजा लाता हूँ हुजूरे वाला मीर साहब तसलीमात अर्ज है भाई साहब खूब तश्रीफ ले आए आप शेख साहब जी हाँ अभी सुना था के सवारी कहीं सेरव सियाहत को जा रही है मीर साहब लो और सुनो ये सेरव सियाहत है के आदमी देश छोड़ कर परदेश का हो जाए मगर क्या करूं मजबूर हूं जायदात का मकद्मा है नहीं जाता हूं तो खांदानी जायदात जाती है वरना भाई तुम तो जानते हो के हमारे खांदान को सफ़र से क्या इलाका शेख साहब बजा फरमाते हैं आप बेशक तश्रीफ ले जाना नहायद जरूरी है मिर्जा साहब भाई साहब हमारे मीर्जाहब रेल के सफ़र से सख्त परिशान है आप ही कुछ समझाईए मीर्जाहब अरे भाई मैं परिशान हूँ अलबता पहला इतिफाक है और सवारी भी वो ऐसी जिसकी ना लगाम ना जिस पर चाबुक का असर और सुना है फिर भी वो हवासे बाते करती है शेख साहब आए जनाब इसमें जरा भी तश्वीश की बात नहीं मैं खुद बराबर सफर करता रहता हूँ नहायत आराम की सवारी है मिर्जा साहब मैंने पहले ही अर्ज किया था लेकिन आपको इत्मिनार नहीं होता और मुझको भी साथ लिये जाते हैं मीर साहब तो क्या शेख साहब किबला को मैं छोड़ दूँगा शेख साहब नहीं हजरत मैं तो मुआफी चाहूँगा आजकल घर में जरा अलील हैं और खुद मुझको भी सुभा से अच्छी के आ रही हैं मीर साहब ये तो वल्ला हो ही नहीं सकता कि हम परदेश को सिधारें और हमारे एहबाब देश में रहें आपको तो मैं छोड़ी नहीं सकता मिर्जा साहब भाई साहब आपने कभी मीर साहब किबला की किसी बात में कोई उजर नहीं किया सफ़ा नंबर 91 शेख साहब अरे मैं और उजर करूँ अस्तखफर उल्ला मैं तो सिर्फ इजाज़ा चाहता हूँ वो भी अगर मन्जूर नहीं है तो जो हुक्म हो बंदा हाजिर है मीर साहब बस तो साहब आप फोरण घर तश्रीफ ले जाकर उल्टे पैरों वापस आ जाईए इसलिए कि अब वक्त कम है शेख साहब अरे भाई गाड़ी चार बजे जाती है और अभी एक ही तो बजा है मीर साहब ये दुरुस्त है मगर क्या एतिमार इस बेल अगाम घोड़े की गाड़ी का और जो पहले चल दे तो मिर्जा साहब जी नहीं ऐसा नहीं हो सकता मगर एहतियात अच्छी चीज़ है अगर घंटे दो घंटे पहले स्टेशन पर पहुँच जाएं तो अच्छा है शेख साहब तो मैं इजाज़ा चाहता हूँ अभी हाजिर हुआ मीर साहब बिसमिल्ला मगर चश्म बरा हूँ शेख साहब मैं अभी हाजिर हुआ बस गया और आया जाता है पैरों की चाप दर्वाजे की आवाज दौलत आता है मीर साहब क्यों दौलत क्या है भई दौलत सरकार बिस्तर में तकिये तकनिया तविश्क चादर शाल पलंग पोश रखतिया है और कुछ तो न रखा जाएगा मीर साहब और लिहाफ मिर्जा साहब यानि इस कर्मी में लिहाफी जाएगा मीर साहब भाई परदेश का मौामला है मालम नहीं वहाँ का मौसम कैसा हो मिर्जा साहब चार कदम पर वो जगा जहां आप तश्रीफ ले जा रहे है वहाँ का मौसम वही है जो यहाँ का है सफा नंबर बानवे मीर साहब अरे फिर भी अगर लिहाफ रख लिया जाए तो क्या मौझा का है और हाँ मच्छरदानी भी बिस्तर में रखते ना दौलत सरकार मच्छरदानी के बांस भी मीर साहब बांस है तो जरूरी मगर क्यों भी मिर्जा साहब बांसों में जरा तलावत है मिर्जा साहब अजीब बांस बांस नहीं जो देखेगा हसेगा मीर साहब अच्छा बांस ना रखो भी मगर देखो एक आद कालीन और एक आद गाव तकिया कहीं अलाइदा जरूर बांध लेना मिर्जा साहब ये सब क्या होगा मीर साहब यानी क्या आरे भई वहां बैटने उठने की जरूरत ना हो की मिर्जा साहब दिन भर का कयाम है और एक रात गुजार कर वापसी कहराता है इसके लिए ये सब जगड़ा मीर साहब तो आखिर बे सरो सामानी के सफर से क्या हासिल मिर्जा साहब बेहतर है अगर आपकी यही मर्जी है तो मुनासिब है दौलत अब सरकार कोई और चीज मीर साहब कपड़ों के दोनों बक्स लोटे, तश्ट, उप्टन दानी, साबुन दानी, मनजन दानी, तौलिये चाई के लिए पतीली, गिलास, ठालिया, अंगीठी, कोईलों का थैला चाई के सब बरतन वगरा रख लिया है न मिर्जा साहब ओफ, ओ, खुदा की पना, आखिरी, इतना सामान मीर साहब अरे भाई, परदेश का मौामला है, क्या घर से योहीं चल दिया जाए दर्वाजा खुलता है, रौनक मुलाजमा आती है, मीर साहब क्या है रौनक, उसके बाद, पेज नमबर अरी नेक बाख्त, ये कश्टी में क्या लाई है रौनक, आय कुर्बान जाओं सरकार, ये बड़ी बेगम के यहां से गिलॉरियां, फूल और इमाम जामिन भेजे है मीर साहब अच्छा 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 रखो रखो, और बड़ी बेगम को सलाम कहला दो रौनक, सरकार अभी तो और कश्टियां भी है मीर साहब यानि और हैं अभी रौनक, जी हाँ सरकार, अल्ला रखे सरदार दुलहन बहु बेगम, शम्षाद बेगम, नूर महल, कमर दुलहन सभी ने तो इमाम जामिन भेजे है मीर साहब खूब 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 खूब, ला भी लाओ, वो कश्टियां भी ले आओ रौनक, और अल्ला सलामती रखे बहु बेगम और कमर दुलहन ने तो नाश्टा भी भेजा है मीर साहब अरे भई, इस तकल्लुफ की आखिर क्या जरूरत थी खैर नाश्टा तो दौलत को दे दे और कश्टियां यहाँ ले आ रौनक और सरकार, बेगम साहब ने कहा है कि जरी महल में भी तश्रीफ ले आए मीर साहब अच्छा, तू चल, मैं आता हूँ रौनक चली जाती है मीर साहब क्यों भई मिर्जा, तो मैं हो आऊँ जरा महल में मिर्जा साहब बिस्मिल्ला, बिस्मिल्ला, जरूर तश्रीफ ले जाए और मेरा आदाब भी अर्ज करें बेगम साहब से मैं जब तक जड़ा घर से हुआ हूँ मीर साहब नहीं नहीं भाई साहब ये नहीं हो सकता गाड़ी का वक्त करीब है मिर्जा साहब हजरत मैं अभी हाजिर हुआ गरीब खाना कौन सा दूर है सफा नंबर 94 मीर साहब हाँ हाँ मगर भई जल्दी आना मिर्जा साहब मैं अभी उल्टे पैरों वापस आया मिर्जा साहब जाते हैं पैरों की चाप और दर्वाजे की आवाज सुनाई दीती है मीर साहब अच्छा मैं जरा हो ही आऊ महल में दर्वाजा खुलता है बेगम आती है बेगम आए मैं कहती हूँ सिधारने का वक्त आ गया और बाहर से आने को दिल ही नहीं चाहता मीर साहब अरे नहीं तो बेगम मैं तो बसा ही रहा था जरा मेर्जा साहब और शेक साहब को साथ ले जाने के लिए तैयार कर रहा था बेगम तो वो तैयार हो गए चलो अच्छा हुआ दिल भी बहलेगा और अकेले भी ना रहोगे मीर साहब हाँ साहब बड़ा इत्मिनान हो गया परदेश का मौामला है एक से दो भले बेगम मगर मेरा जी लगा रहेगा जाते ही खट डाल देना मीर साहब भला ये भी कोई कहने की बात है बेगम अच्छा जैसे आज मेल से गए तो कब पहुँचोगे मीर साहब आज ही बस छे बजे बेगम आए चलो हटो चले हैं मुझसे मजाख करने चालीस कोज का सफर है और आज ही पहुँच जाएंगे बेचारे मीर साहब अरे तुम्हारे सरे अजीज के कसम बस दो घंटे बलकि इससे भी कम में पहुँच जाएंगे बेगम आए आखिर इतना तेज जाने की क्या जरूरत है कि हवा के घोड़े पर सवार होकर आदमी जाए मीर साहब भाई तो इसको मैं क्या करूँ कहते हैं कि रेल इतनी ही तेज चलती है बेगम हाई हाई मुझे तो हॉल हो जाएगी सफा नंबर पिच्चानवे दर्वाजे पर दस तक शेख साहब बाहर से अरे भई जनाब मीर किबला साहब अब जरा जल्दी कीजिए वक्त करीब है मीर साहब बहुत पहते हैं मैं तो आप कही मुंतजिर था बस अभी आया बेगम तो लाओ मैं इमाम जामिन बांदू और जरा सा दही चकलो अल्ला सल खेर से वापस लाए रोनक सरकार दही मचली बेगम रोनक जरा कश्टियां उठा मैं इमाम जामिन बांदू मीर साहब तो जरा जल्दी करो बेगम वक्त कम है बेगम आये ऐसी भी क्या जल्दी के हाथ पांप फूल जाएं तुम ही तो आप तक बैठे रहे रोनक लीजिये सरकार ये बड़ी बेगम के यहां की कश्टि है मीर साहब अरे साहब जरा जल्दी जल्दी बेगम रोनक पहले हार उठाओ रोनक लीजिये बेगम पहनाती है बिस्मिल्लाः लाओ इमाम जामिन भी बांद दूँ रोनक लीजिये सरकार बेगम बांद कर इमाम जामिन की जामनी मीर साहब अरे भै बेगम और भी सब जल्दी जल्दी से बांदो देर हो रही है बेगम ओहो फिर तुमने हाथ पैर फुलाए ला रोनक और किष्टिया जल्दी जल्दी उठा लीजिये ये लीजिये बेगम बिस्मिल्लाः आए है ये बहु बेगम का कार्चोफ वाला इमाम जामिन कैसा प्यारा है देख तो जरा रोनक सरकार ये शम्शाद दुल्हन के हाँ का हार देखिए गोटे का है और इमाम जामिन भी अच्छा है सफा नंबर 96 बेगम अए सरदार दुल्हन को तो देखो ये अकेला सिल्क का इमाम जामिन भेजा है और ये इसमें पैसा बंधा है रोनक नहीं सरकार अशर्फी है या शायद अठन्नी हो बेगम हाँ ये है इमाम जामिन सरदार दुल्हन देखें तो देखती रह जाएं क्या कहना है कमर दुल्हन का मीर साहब अरे बेगम बस हो गए सब इमाम जामिन बेगम अए हाए मेरा इमाम जामिन तो बंदवालो मीर साहब हाँ साहब वो भी ज्यादा ज़रूरी है और हाँ बेगम एक-एक इमाम जामिन मेर्जा साहब और शेयख साहब को भी भीचवा दो बेगम लो अब चले ये चोचले लेकर मैं अब कहां से लाऊं इमाम जामिन मीर साहब अरे साहब किसी कपड़े में एक एक रुपिया बान दो बस बेगम अच्छा मैं अभी भेशती हूँ मीर साहब अच्छा चलता हूँ बेगम, खुदा हाफिज बेगम अल्ला की अमान इमाम जामिन की जामनी दही मचली मीर साहब अरे भाई अब तुम लोग ज़रा हड जाओ शेख साहब बाहर से आजी हजरत तश्रीफ लई आईए मीर साहब अरे भाई अंदर आजाओ मैं तयार हूँ दर्वाजे से शेख साहब और मिर्जा साहब आते हैं चाप शेख साहब और ज़रा शाम तो देखिए मालूम होता है दूला मिया चले आ रहे हैं सफा नंबर च्यानवे बेगम अए सरदार दुलहन को तो देखो ये अकेला सिल्क का इमाम जामिन भेजा है और ये इसमें पैसा बंधा है रानक नहीं सरकार अशर्फी है या शायद अठन्नी हो बेगम हाँ ये है इमाम जामिन सरदार दुलहन देखें तो देखती रह जाएं क्या कहना है कमर दुलहन का मीर साहब अरे बेगम बस हो गए सब इमाम जामिन बेगम अए हाए मेरा इमाम जामिन तो बंध वालो मीर साहब हाँ साहब वो भी ज्यादा जरूरी है और हाँ बेगम एक-एक इमाम जामिन मिर्जा साहब और शेयक साहब को भी भिचवा दो बेगम लो अब चले ये चोचले ले कर मैं अब कहां से लाऊं इमाम जामिन मीर साहब अरे साहब किसी कपड़े में एक-एक रुपिया बांदो बस बेगम अच्छा मैं अभी भेशती हूँ मीर साहब अच्छा चलता हूँ बेगम खुदा हाफिज बेगम अल्ला की अमान इमाम जामिन की जामनी दही मचली रॉनक मिया दही मचली मीर साहब अरे भाई अब तुम लोग जरा हड जाओ शेख साहब बाहर से अजी हजरत तश्रीफ लेया ये मीर साहब अरे भाई अंदर आजाओ मैं तयार हूँ दर्वाजे से शेख साहब और मिर्जा साहब आते हैं चाप शेख साहब खैर खुदा खुदा करके आप तयार तो हुए मिर्जा साहब और जरा शान तो देखिए मालूम होता है दूला मिया चले आ रहे हैं सफा नंबर 97 शेख साहब खेर दूला ना सही हाजी साहब तो जरूर मालूम होते हैं इन हारों और इमाम जामनों में मीर साहब अरे भई क्या बताओं औरते जो चाहें मना दें शेख साहब अच्छा अच्छा तो अब बग्गी मंगवाईए एक घंटा बाकी रह गया है मीर साहब अरे दौलत अरे दौलत दौलत आता है दौलत सरकार मीर साहब अरे दौलत सब समान तयार है दौलत जी हाँ तयार है कुल तीस अदद है मीर साहब ताश की गड़ी, चौसर, शत्रंज, ये सब तो रख लिया है ना? दौलत जी हाँ सरकार, ये सब चीज़े हैं, मगर मीर सहब अरे मगर क्या, कुछ भूल गए, तुम्हारे दिमाग में भूसा भरा है दौलत मैंने कहा सरकार, बटेरे हुजूर को याद करेंगी मीर सहब क्या? बटेरे? भाई, खूब याद दिलाया तुमने भी, उनके काबुक साथ ले लो, वरना वाकई हुड़क जाएंगी वो दौलत बहुत अच्छा सरकार, लो, अब बत्ती सदत है मीर सहब अरे, कोई परवा नहीं, तुम अब दो बग्या फॉरन ले आओ बहुत अच्छा सरकार जाता है, दर्वासा खुलता है, रोना काती है सरकार, बेगम साहिब ने मिर्जा साहिब और शेख साहिब के लिए इमाम जामिन भेजे है और ये हार, और कहा है कि जब से मिठ्टू बेटे को आपके सिधारने की खबर हुई है, बराबर टेटे कर रहा है सफा नंबर 98 मीर साहब अरे भई, ये तो बड़ी मुसीबत है, वाकई मिठ्टू बेटे तो सख्त परिशान करेंगे सबको रोना कार, आई सरकार, वो तो अगर जरा देर भी सरकार को ना देखे, तो आफ़त मचा देता है मीर साहब क्या राए है मिर्जा साहब, जहां इतना सामान हुआ, वहां एक पिंजरा और सही मिर्जा साहब जो राए आली हो, मगर इतने सामान का तो महसूल पड़ जाएगा मीर साहब तो भई, तुम ही बताओ कौन सी चीज जरूरत से ज़्यादा है बगैर पान दान के काम नहीं चल सकता बगैर नाश्टे दान के कैसे चल सकता है और इसी तरह सब चीजे जरूरी है शेख साहब वल्ला मालूम होता है कि ये विलायत का सफर है मिर्जा साहब और क्या, भई, जितने आदमी विलायत जाते हैं वो सब तोते का पिंजरा और बटेर का काबुक ले जाते हैं मिर्जा साहब तो भई, मैं इन बेजबानों की जान तो लूँगा नहीं चाहे कुछी भी हो जाए शेख साहब औरे नहीं साहब, हरगिस नहीं बहरहाल अब सामान निकलवाना चाहिए बग्या आती ही होंगी मिर्जा साहब अरे भई, आपको तकलीफ करने की क्या जरूरत है दौलत आता ही होगा मिर्जा साहब अरे भई, अपना काम करने में भी कोई तकलीफ होती है क्या यह आपने खुब कही बल्ला, मैं ही सामान निकालता हूँ मीर साहब अमाद तुम्हे मेरी कसम जो सामान उठाओ अमाद ये भी कोई बात है बला दर्वाजा खुलता है सफ़ा नंबर निन्यानवे दौलत सरकार, बग्या हाजिर हैं एक एक रुपे में आई हैं मीर साहब अच्छा तो भाई, मिर्जा मैं एक मर्तबा जरा घर में हुआँ शेख साहब बस, तो फिर गाड़ी मिल चुकी मीर साहब अमाद भी आया मैं बस सामान रखा गया कि मैं आ गया मिर्जा साहब हाँ हाँ आप जरूर हुआ हैं मगर जरा जल्दी कीजिएगा मीर साहब अरे बस में अभी आया तुम सामान रखाओ और मैं बस अभी आया जाते हैं मिर्जा साहब देखो दौलत, कोई चीज रहना जाए दौलत क्या मजाल है सरकार मगर एक बग्गी में तो सामान ही आएगा मिर्जा साहब बस तो एक में हम सब आ जाएंगे शेख साहब मगर यार तो देखा पिंजरा और बटेरों के काबुक मिर्जा साहब के पास ही रखना मिर्जा साहब ये भी अच्छी दिल लगी रहेगी दर्वाजा खुलता है मिर्जा साहब लीजिये जनाब में आ गया मिर्जा साहब बस तो बिस्मिल्ला कीजिये दौलत को छींक आती है अच्छी मीर साहब अरे भी ये कौन था लाहौल विलाकुवत आओ भी आओ मिर्जा जरा बैठ जाओ शगुन खराब हो गया एक एक पान खालो फिर चलेंगे इस पत्तमीज दौलत को तो देखो इस वक्त बस शगुनी सी हो गई है शेख साहब अच्छा खर एक एक पान खालीजे दौलत सरकार पान हाजिर है मीर साहब लो भई पान खालो सब पान खाते हैं चलो वही चलो अब उठो सफा नंबर सौ शेख साहब बिसमिल्ला मिर्जा साहब हिललला मीर साहब अरे वही चल दौलत बाहर से सब को हटा दे दौलत हुजूर बाहर कोई नहीं तो श्रीफ ले चलें सब चलते हैं बिल्ली की आवाज आती है सब रुख जाते हैं मीर साहब है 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 अरे कमख़त रास्ता काड़ गई मिर्जा साहब ओहो ये तो बहुत बुरा हुआ के रास्ता काड़ गई मीर साहब अरे बस तार दिया जाए के गाड़ी छूट गई शेख साहब पिला आलम ये भी खबर है के जहां आपको जाना है वहाँ दिन भर में खुदा जूट ना बुलाए तो हर घंटे पर गाड़ी छूटती है मीर साहब अमा तो कुछ और सोचो ना शेख साहब तो आखिर इसमें क्या मजायका है के आप अब दूसरी गाड़ी से चलें मीर साहब भाई अब बेगम हर्गिस ना जाने देंगी शेख साहब तो ये समझ लीजिए जायदात का मामला है कहीं खुदाना ख्वास्ता खटाई में ना पड़ जाए मीर साहब अहाँ क्या आरस करूँ कुछ समझ में नहीं आता रौनक आती है रौनक सरकार बेगम साहबा कहती है कि अब कुछ भी हो जाए मैं हर्गिस ना जाने दूँगी मीर साहब अरे साहब तो मैं कहा जा रहा हूँ मिर्जा साहब तो आप फरमाए किस मजमून का तार दिया जाए पूरन सफर मुल्तवी कर दिया शेख साहब जनाबे वाला इसका असर मुकदमे पर क्या पड़ेगा मिर्जा साहब मगर भई मजबूरी की वज़ा से सफर मुल्तवी किया है ना सफ़ा नंबर 101 शेख साहब अरे भई क्या मजबूरी है यही ना के चंद वहम घेरे हुए है मीर साहब अरे लौट आओ भई शेख साहब ये शगुन नहायत मनहूस होता है दर्वाजा खुलता है रौनक आती है रौनक सरकार बेगम साहबा कह रही है कि बिल्ली रास्ता काट गई है अब मैं हर्गिस ना जाने दूँगी मीर साहब भई हैं तो वाकई ये बहुत बुरा मकर मकदमे का क्या होगा रौनक सरकार जाइदाद आपर से सब्खे की बगर जब बिल्ली रास्ता काट जाए तो जाना नहीं चाहिए मीर साहब वाकई अब तो मेरे कदम भी नहीं उठते शेख साहब अरे हजरत ये सब वहम है वहम मीर साहब भई शेख ये क्या कह रहे हो अमा ये क्या कह रहे हो यानि बिल्ली रास्ता काट जाए और तुम उसको मामूली बात समझो मिर्जा साहब नई नई साहब ये कोई बात नहीं है ऐसी हालत में सफर हर्गिस नहीं हो सकता मीर साहब भाई शेख साहब मैं तुमसे सच कहता हूँ तुम्हारे सरे अजीज के कसम अब भाजान मरहूम के एक दोस्त घोडे पर सवार थे और जंगल का रास्ता था कि बिल्ली रास्ता काट गई बस फिर ना पूछो घोडे का एक कदम आगे बढ़ना ही था कि उसने ठोकर ली और सवार सर के बल गिरा मिर्जा साहब अए है जनाब फिर तो बड़ी चोट आई होगी मीर साहब अमा चोट यकीन जानों के तमाम पेशानी लहूलुहान हो गई शेख साहब अरे भाई तिफाकन हो गया होगा ऐसा ये क्या जरूरी है के हर मरतबा ऐसा ही हो रौनक आई वामिया अल्ला ना करे ऐसा हो मेरा तो सुनकर कलीजा ही धड़क रहा है सफ़ा नंबर 102 मीर साहब भाई शेख साहब बाज वक्त तुम नहायत न समझी की बाते करते हो गोया ये शगुन और बद शकुनी कोई चीज ही नहीं है शेख साहब साहब मैं तो इन बातों को महमल समझता हूँ मिर्जा साहब भाई साहब ये तो नहाँ कहिए अलबत्ता ये कहिए कि आप कुछ नई रोशनी के आदमी होकर रह गए है मीर साहब अमा तुम्हे मेरी कसम अजरा देखो तो शेख साहब की धिटाई कि बिल्ली रास्ता काड़ जाए और ये शेर डटा रहे है मिर्जा साहब खेर सफ़र तो मेरी नाचीज राय में मुनासिब नहीं है अलबत्ता ख्याल है तो सिर्फ ये के मुकदमे का क्या होगा रौनक आई मिया चूले में गया मुकदमा अल्ला जान सलामती रखे तो ऐसे ऐसे सैक्डों मुकदमे होंगे मीर्साहब भई वल्ला ये भी एकी रही अमा सुनते हो मिर्जा की रौनक की दुआ कि ऐसे ऐसे सैक्डों मुकदमे मेरे लिए मांग रही है रौनक आई तौबा कुर्बान जाओं मुझे क्या मालूम मीर साहब तो भई मिर्जा अब तुम ही बताओ इस मकदमे का क्या किया जाए मिर्जा साहब हजरत मेरी अकल खुद हैरान है दर्वाजा खुलता है दौलत आता है सरकार तो क्या सामान उतार लिया जाए मीर साहब सामान तो भई खेर जरूर उतरेगा खुद मुकदमा रहे या जाए दौलत तो सरकार बग्गी वालों को तो किराया दे नहीं पड़ेगा मीर साहब अरे हाँ हाँ तो किसने कहा कि ना दो मेरी नाकिस राय में तो हाकिम को तार दे दिया जाए अरे भई वही तो बात है कि आखिर क्या तार दिया जाए यही कि बिल्ली रास्ता काड़ गई और मुलाजिम को छींका गई मीर साहब भई शेक साहब तुम वल्ला इन बातों को फिर वहम कह रहे हो है अरे भई यानि बिल्ली रास्ता काड़ जाए और वहम मिर्जा साहब नहीं साहब नहीं यह वहम नहीं है बलके वाकई इहतियाद शर्त है आखिर हमारे बुजर्ग क्या करते थे मीर साहब मैं आप से अर्ज कर रहा हूँ कि हमारे बुजर्ग तो इन ही खयालात की वज़ा से सफर को मुनासिब नहीं समझते थे दर्वाजा खुलता है दौलत आता है दौलत सरकार सरकार घजब हो गया एक बग्गी का घोड़ा भागा भागा फिर रहा है मैं तमाम सामान के और बटेरों का काबुग भी उसी बग्गी पर है मिर्जा साहब और शेख साहब दर्वाजी की तरफ लपकते हैं मीर साहब हाई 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 ऐलाही खैर खुदा मेरी बटेरों को हिपज और अमान में रखे अज़रा जल्दी देखो भाई अमाज़रा जल्दी जाओ तो रॉनक हम वो तो मुवा शकुन ही खराब हो गया था इस मुवे नक्टे दौलत को भी इसी वक्त छींकानी थी दौलत अरे ज़रा जबान सबालिये नक्टा मैं क्यूं होता जो कहे वो खुद उसकी साथ पुष्ट रॉनक देखिए सरकार ये मुवा मुव भर भर के मेरी पुष्टों को कह रहा है मीर साहब अरे भई ये लड़ाई का वक्त नहीं है खुदा को याद करो खुदा को सफा नंबर एक सो चार दौलत सरकार मीर साहब चिप चिप रहो सब सब चिप रहो रॉनक सरकार देखिए न ये मुवा मीर साहब अरे खुदा को याद करो मेरी बटेरें इस वक्त सक्त मुसीवत में हैं दरवाजा कुलता है शेख साहब और मिर्जा साहब दाखिल होते हैं मिर्जा साहब लीजे हजरत अपनी बटेरें मैंने जाते ही घोड़े को पकड़ लिया मीर साहब भाई वल्ला कमाल किया आपने आमा जरा देखो तो बटेरों के दिल कैसे धड़क रहे है मगर वल्ला है कि खुदा ने हम लोगों को कैसा बचाया भै शुक्र है हम बग्गी पर सवार ना थे शेख साहब सिर्फ आपकी सुराही गिर पड़ी है बाकी सब खेरियत है मीर साहब खेर भै सुराही गिर गई तो जाए सबकी जानों का सद्का उत्रा है मिर्जा साहब हाँ साहब रसीदा बूद बलाए वले बखेर गजिश्ट शेख साहब लाहौल विला कोगत क्या हंगामा हुआ है बैठे बिठाए मीर साहब अजी ऐसा वैसा हंगामा जरा मेरा कलेजा तो देखो अब तक बेकाबू है अरे दौलत जरा शर्बते अनार तयार कर और भई मिर्जा मैं जरा महल में हुआँ ताके बेगम कुछ मिनान हो जाए मिर्जा साहब तो हम लोग इजाज़त चाहते हैं मीर्जा साहब अच्छा भई, खुदा हाफिज शेख साहब आदाब बजा लाता हूँ मिर्जा साहब तसलिमात अर्ज करता हूँ मीर्जा साहब खुदा हाफिज, खुदा हाफिज पैरों की चाप दूर जाती सुनाई देती है बहाना किसी काम को करने या ना करने की जो वज़ा बयान की जाए जो जूटी भी हो सकती है उसे उज़र कहते हैं किसी मौजू पर दो या ज्यादा अश्खास की बहमी गुफटगू खानदानी वज़ा खानदानी तौड तरिके सियाहत मुलकों की सेर चश्मे बराह बहुत शदीद इंतिजार करने वाला मुजाइका हर्ज गबाहत तवालत लंबाई महावरतन मुश्किल गरीब खानदानी इंकिसार के साथ अपने घर के लिए कहा जाता है इमाम जामिन वो रुपिया या सिक्का जो मसाफिर के बाजू पर हिफाज़स से पहुचने के ख्याल से इमाम जामिन यानी इमाम मुसा रजा के नाम पर बांधा जाता है और सफर खत्म होने पर उसे खैरात कर दिया जाता है महसूल टैक्स लगान मुल्तवी करना किसी काम को जिस वक्त होना है उस वक्त उसे ना करने का फैसला करना लहुलुहान खुन में लुथड़ा हुआ मुहमिल बेमानी नाकिस खोटा एबदार रसीदा बूद बलाए वले बखैर गजिश्ट फार्सी का एक मुकूला एक मुसीबत आई थी लेकिन खैरियत के साथ टल गई सफ़ा नंबर एक सो छे गौर करने की बात शौकत थानवी रोज मर्रा की बातों को बड़ी खूबी से बायान करते हैं और इसमें ऐसे दिल्चस्प नुक्ते पैदा करते हैं कि कारीब बगएर हांसे नहीं रह सकता खुदा हाफिज ड्रामा इसकी बहतरीन मिसाल है इसमें जवाल आमादा तहजीब और नवाबयान की माशरती जिन्दगी की एक जलक पेश की गई है इस ड्रामे में कुछ तोहमात का जिक्र किया गया है जिसका शिकार आम इनसान आज भी है जैसे सफर में जाने से पहले अगर छींका जाए या बिल्ली रास्ता काट जाए तो उसे बुरा शगुन समझा जाता है लखनवी तहजीब का एक हिस्सा ये भी है कि सफर पर जाने से पहले इमाम जामिन बांधते हैं जिसका मकसद ये होता है कि आपको खुदा के हिफाज़त में दिया इसी तरह सफर पर जाने से पहले दही चक्षना भी अच्छी अलामत समझा जाता है इसके अलावा सुराही या किसी बरतन के तूट जाने को भी अच्छा समझा जाता है और ये खयाल किया जाता है कि कोई बला टल गई सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक मीर चाहब सफर से पहले क्यूं खबरा रहे थे? सवाल नमबर दो वो अपने साथ सफर में क्या-क्या सामान ले जा रहे थे? सवाल नमबर तीन मीर चाहब ने अपना सफर क्यूं मुलतवी कर दिया? सवाल नमबर चार मीर चाहब का किर्दार आपको कैसा लगा? मुखतसरन बयान कीजिए सफा नमबर एक सो आठ अमली काम अपने साथियों की मदद से ड्रामे के मकालमों को ड्रामाई अन्दास में पढ़िए जो किर्दार आपको पसंद आया हो उससे मुतालिक चंद मकालमें खुशकत लिखिए दिये गए मुहावरों को जुमलों में इस्तिमाल कीजिए सर के बाल सफेद करना कलेजा हाथों उचलना हवा से बाते करना डटे रहना हाथ पैर फूलना उल्टे पैरों वापसाना हवा के घोडे पर सवार होना खटाई में पढ़ना ये अलफाज किन माकों पर इस्तिमाल होते हैं इल्लला, बिस्मिल्ला, नसीब दुश्मना इस ड्रामे में कुछ ताबे मुहमिल अलफाज इस्तिमाल हुए हैं ताबे मुहमिल वो बेमानी लफस होते हैं जो बामानी अलफाज के साथ बतोर ताकीद या रब्त बोले जाएं जैसे बांस के साथ वांस यहां वांस मुहमिल है आप इस तरह के कुछ अलफाज सोच कर लिखिए इसी के साथ नवा उर्दू भाग एक का नवा सबक यहां खत्म होता है इसके बाद सबक 10 आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तूती C.I.E.T. N.C.E.R.T.